गुद्बॉर्णिंग तुड़े इस ट्वेल्थ नमबर टू थाउजन सिक्टीन और गोईंटू डिस्कस्टी आर्टिकल्स ओफ दा हिंदू जो पहला इंपोर्टेंट आर्टिकल है आज कल के एक जज्ज्मेंट से रेटिड है सुप्रीम कोट में कल एक जज्ज्मेंट आया किस से एलेटिड? SYL से एलेटिड, SYL यानि सतलूज यमना लिंक, ये एक लिंक नहर है सतलूज रिवर और यमना के बीच में, देखिए ये थोड़ा बहुत इश्यू हम डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ पर ये आर्टिकल हम डिस्कस करने जा रहे हैं, पहला छोटा आर्टिकल आज कमी इंपोर्टन आर्टिकल हैं, फिर भी जो भी हैं वो डिस्कस कर लेते हैं, देखिए, पंजाब में पांच रिवर्स, यानि पंजाब को कहाई ही से ले जाता क्योंकि पांच रिवर्स का स्टेट है ये पंजाब, पहले ये पाकिस्तान का एरिया भी इसमें था, और निकलती है, उपर कस्मीर से जाती है इंडस, उसके बाद में जेलम, जेलम तो कस्मीर में निकलती है, ये सारी आके यहाँ पर पाकिस्तान में जाती है, फिर नीचे आती है रावी, चेनाब रावी ब्यास ये सब आती है, सत्रूद, सत्रूद आती है सिपकिला से यहाँ से, ठीक है और यहाँ पे सतलूज रिवर यहाँ से निकल जाती है मलब थोड़ा gap गड़ बढ़ा गया लेकिन अब देखें सतलूज रिवर अब देखें यहाँ से जा रही है और यमना कहां से आती है यमना देखें उत्रे खंड ये है। तो ऐत ऊचलाता है। सत्तुलूस और यम्ना को हम थोड़ा हाइलाइट करें। इस तरह कोई नहर बनाने की बात होई। तो आगे मैं अच्छी सब्सक्राइव दुखेंगे। और ये देखिए सतलूज प्लस में यमना को लिंक करते हुए, ये नहर बनेगी SYL, क्यों? क्योंकि देखिए इसका निर्मान इसलिए किये जाना था, क्योंकि पंजाब में पहले से काफी पानी है, ऐसे का जा रहा था हर्याना के द्वारा में, और हर्याना एक water deficit state है, क्योंकि पानी हमारा हक भी है, आपके यहां से river जा रही है, इसका मतलब यहने कि आप सारा का सारा पानी यूज करेंगे, पंजाब का अपना तर्क है, पंजाब कहते हैं कि इंडस water treaty के तहद में पहले से बहुत ज़़दा पानी पागिस्तान को दिया जा चुका है, तो हम और हर्याना के करनाल में यह जुडने वाली थी, करनाल जीटी रोड पे ही पड़ता है, बिल्कुल, जीटी रोड यानि शेर सासूरी मार्ग यह बनवाया था, शेर सा ने बनवाया था यह जो अफगान रूलर थे, 1540 के आसपास बनाया था, और अब देखिए, थोड़ी बहु पहले चलते हैं क्या क्या हुआ, 1905 में अलग पंजाब की मांग हो रही थी, तब वाटर एक इशू था, लेकिन तब इतना बड़ा इशू नहीं था, तब पाकिस्तान के साथ बड़ा इशू था, क्योंकि हर्याना और पंजाब तो सेम थे 1966 से पहले, तो हर्याना और पंजा पंजाब में एक, you can say, that discontent था, क्योंकि उसके नुझार में पंजाब को ऐसा लगा कि हमारे स्टेट को इग्नोर कर दिया गया है, और ज्यादा पानी पाकिस्तान को दे दिया गया है, उस समझोते के तहत में इंडस, जेलम, और चिनाव, रावी ब्यास, इंसब का पानी हम इसलिए वहाँ पर discontent था, फिर 1966 में हर्याना पंजाब अलग हुए, और हर्याना ने अपने पानी की मांगरनी स्टार्ट करी, उन्होंने कहा कि देखिए, पानी आप हमारे हक का दीजिया, आपने स्टेट तो डिवाइड कर दिया, लेकिन पानी तो दीजिया, उसके बाद में तो और जड़ा discontent हो गया, वहाँ पर बिल्कुल ऐसा political और emotional issue ये हो गया, पानी तो बिल्कुल हर हाल में देना ही नहीं है, तो क्या-क्या हुआ कि इस धंग से हुआ, उसको थोड़ा दूसरे वे में अब discuss करते हैं, तो अब देखिए, 1981 में, तीन स्टेट्स के CM, पंज इंद्रा गांधी कैनाल का भी निर्मान हुआ था, जो राज़स्तान के दूर्द्रा जिलाकों तक गई वो इंद्रा गांधी कैनाल, उससे गंगा नगर जैसे इलाकों को पानी मिला, ये तो अच्छा इश हुआ था, बाद में देखिए, SYL का निर्मान स्टार्ट हुआ, पटियाला में, यानि जैसे जिस इसाब के, एग्रिमेंट के इसाब से बाद में, राजीव लोंगेवाल एग्रिमेंट भी हुआ था, 1986 में, ये एग्रिमेंट हुआ था पंजाब बल्यू स्टार ओपरेशन के बाद में, यानि जब वो भिंडर वाले, जब उन्होंने अमन लिया था कि हम पानी देंगे, और उसके बदले मनोंने कुछ चीजें मांगी थी, जो सेंटल गोवर्मेंट ने देने की बात कही थी, बाद में देखिए, एक ट्रिबनूल भी गठित किया गया इससे एलेटिड, और 2002 में आके, 2002 में देखिए, सुप्रिम कोट ने पंजाब लिया, उन्होंने क्या किया, उन्होंने सुप्रिम कोट का डिसीजन था, उनको निरस्ट कर दिया, वहाँ पर, 1981 के एग्रिमेंट भी निरस्ट कर दिया, सुप्रिम कोट के उसको भी निरस्ट कर दिया, यहाँ पर इन्होंने अपने लेजिसलेशन के अंदर एक रजूलिश के अगेंस्ट है ये एपेक्स कोर्ट का डिसीजन था आप इसे अपने आप से निरस्त नहीं कर सकते और देखिए S.Y.L. अब उसके बाद से डिसीजन चला ही आ रहा है 2016 में क्या हुआ इस साल मार्च 2016 में भी ये सुर्खियों में था और उन्होंने 2016 में एक डिसीजन लिया कि हम बनाएंगे ही नहीं हम कभी भी नहीं बनाएंगे जो जमीन उन्होंने एक्वायर की थी वो भी उन्होंने किसानों को वापस दे दी यानि जो गड़े खोद रखे थे वो भी भर दिये और किसानों को कहा कि आप इस पर फसल होगा ये ये गटना है इस साल 2016 मार्च की तो उसके बाद ये अब decision आया तो अब ये देखिए ये थोड़ी बहुत इसकी history जो हमने अभी discuss करी इसको सब्दों में यहाँ पे बयान किया ने किया लेकिन उन्होंने नहीं किया और वैसे ही अधर में छोड़ दिया 2004 में मैटर दुबारा से गरमा गया जब अमरिंदर सिंग पंजाब के मुख्यों मंतरी थे उन्होंने resolution पास किया कि हम देंगे नी और निरस्त कर दिया उस agreement को और 2016 में अभी इन्होंने मार्च में किशानों के जमीन वापस करने स्टार्ट कर दिया और कहा कि आप इस पर उगाई है कि नहर का निर्मान तो बिल्कुल ही ठब पड़ गया यानि गड़े जो पहले से मैनत कर रखी थी वो भी विकार गई क्योंकि नहर को भर दिया गया मिट्टी से तो यह सारा इस इस पानी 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 है और प्लिटिशन इसे अपने फाइदे के लिए इस्तमाल करते ही करते हैं और यह फैडरलिजम का इंपोर्टेंट इसु है और कौन से अर्टिकल के अंदर आपको याद होगा 262 में आता यह इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट जो रिवर होते हैं फिर बाद में हमने कावेरी के कंटेक्स्ट में पढ़ा कि 1956 में एक इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट बोर्ड भी बनाया गया था जिसके तह कोई भी राज्या जा सकता है सेंट्र गवर्मेंट के पास में ट्रिबनूल गथित करने के लिए और संट्रा को एक साल के अंदर अंदर में वह ट्रिबनूल गथित करना होगा तो ऐसा उस रिवर जो एक्ट बोर्ड है उसके तहात में लिखा गया है और सुप्रीम कोड की पर इस पर इंटरीम जजमेंट आ गई या फिर कुछ रिलेटीड मेंटर पर आप यूंभी इसे जूडियल का एक्टिवीजम भी कह सकते हैं कि साफ साफ जब लिखा है 1956 जो इंटरस्टेट वाटर डिस्पूट बोर्ड है कि आप इस पर जजमेंट नहीं दे सकते हैं नहीं कर सकते तो Supreme Court करता क्यूं है तो इस तरह कोश्चन कही बार आता है वाई Supreme Court interferes से even when it is written into the act तो अब ये पूरा इश्यू था तो देखिए ये तो background हो गया तो अब क्या हुआ है वो भी हमने आलरीड वैसे है डिस्क्रस कर चुके हैं कि अब हुआ ये है कि Supreme Court ने judgment दिया है Supreme Court ने पंजाब सरकार के 2004 के पंजाब सरकार ने क्या किया था 2004 में उस aggregate में को निरस्त कर दिया था इन्वलिडाइट कर दिया था Supreme Court ने अब ये कहा है कि आपको हक नहीं है आप rule of law के अगेंश्ट नहीं जा सकते और आप federalism के अगेंश्ट नहीं जा सकते मतलब ये एक interest rates dispute है आप अपने आप से कैसे judgment दे सकते हैं कलको तो कोई भी state कहेगा नहीं ये सिरफ मेरे resources हैं ऐसे तो हमारे idea of India है जो वो गड़ बढ़ा जाएगा हमारा idea of India नहीं गड़ बढ़ाना चाहिए सारे states जो हैं उनको देश के हित में सोचना चाहिए national interest में सोचना चाहिए तो Supreme Court ने तब कहा था 2004 में कि आप एक साल के अंदर अंदर से नहर को पूरा कीजिए और अब Supreme Court ने उनके फैसले को इनरस्ट कर दिया है और यही बात अभी हमने जो डिसकस किया फैटरिजम के गए इस टोरी है डिसकस पॉलिटिक से देखे बहुत जादा इसमें पॉलिटिक कैसे हैं पंजाब में इलेक्शन है अगले साल 2017 में पंजाब में इलेक्शन है सरुमें साल के सरुमीरी में सरवात में फरवरी में तो पंजाब सरकार कि पमजाब की सारी पाटी चाहती है कि कैसे नैं कैसे अपने इश्यूस को आकर दिखाया जाए अब जिससे अमरिंदर सिंह ने रिजाइन और भी वांके MLS ने रिजाइन कर दिया तो यह puppyical issue आप आपको पानी दिलाएंगे आपकी productivity जादा होएगी तो definitely जनता उनका साथ देगी तो इस emotional मुद्दे पर उनको you can say that exploit किया जाता है और कई बार ये बाते देखें national interest के खिलाफ भी चली जाती है बस यही है opposition parties भी उनका हमेशा साथ देती है क्यों opposition parties तो यह लगता है कि ruling party जो resolution पास कर रही है हम कहीं पीछे न रहे जाएं ऐसा न लगे जनता को कि हम साथ नहीं दे रहे हैं इस मुद्दो पर इसलिए opposition parties भी हमेशा साथ देती है तो solution क्या निकलता है solution देखें यह नहीं है यह तो कता ही solution नहीं है कि आप एक तरफा आप अपने assembly के अंदर resolution पास कीजिए और solution इसका निकलता है negotiation से और reconciliation से unilateral तो कता ही नहीं आप बाचीत कीजिए बाचीत से हर एक चीज को सुलजाया जा सकता है और बहुत सारे मैथरपून प्लेटफोर्म है जैसे जो इंटर स्टेट काउंसिल है अब तो आज कल नितिया योग है बहुत सारे ऐसे प्लेटफोर्म है सेंट्रल कॉर्मेंट की साहिता से जैसे इन गंबीर मुद्दो को सुलजाया जा सकता है तो question क्या मनता है question तो यही मनता है वैसे तो federalism में बहुत सारे issues आता है resources को share करने में जैसे boundary issue और boundary issue काई बारते है हर्याना पंजाब में चंडिकट को लेकर भी विवाद है जैसे boundary issue आता है river issue आता है और आपस में tax war जो चलता है दोनों states के बीच में और काफी issues आप इसमें add किजिए language का कोई proceed state language हटा देता है second language जो होती है इस तरह के questions को आप tackle कर सकते है हम देखे एक prelim का question भी बनता है जैसे आप rivers पे prelim के question काफी आते है तो सतलुज जो river होती है वो इंडिया में कौन सी तिबत से जब आती है तो कौन से ला से एंटर करती है ला मतलब दर्रा ये पहाडों को बीच में थोड़ा सा gap होता है इससे river आती है या फिर terrace भी देखे है जब इंडिया पाकिस्तान में enter करते है तो वो भी दर्रे के बीच में से आती है एक pass होता है यानि mountains के बीच में थोड़ी सी जगा जैसे ये mountain है ये भी mountain है बीच में ये river आ रही है दर्रा हिंदी में इसे कहते है तो कौन से दर्रे से आती है सत्रुष river तिबत से जब आती है तो तो इसका answer यही है सिपकिला तो इस तरह से question आप सारी locations देख लीजिए जो important होती है अब देखिए अगला issue जो है इंसे related है Leonard Norman Cohen ये एक singer थे और Canada origin के थे इनोंने fame पाई ग्रीस में भी और इवन मलब ग्रीस तो छोड़ी हो गई US और पुरे दुनिया में इनोंने अपनी fame पाई खाती पाई और इनकी death हो गई है इसलिए इनके द्वारा लिखे की बाते लिखी गई है क्या क्या इनोंने कौन-कौन से गाने गाए गाने तो वैसे भी English गाने है वो तो हमें वैसे भी नहीं पता होगा कौन-कोन से English गाने इनोंने गाए और कोई फाइदा नहीं है इस article को याद करने का और UPSC के context में कम ही important है बस यह याद कर लिए लिनौर्ड नोर्मन को हन की death हो गई है एक Canadian singer थे कल को कुछ थोड़ा interview में पूछते हैं फिर थोड़ी बहुत knowledge के लिए important है अब देखिए अगला जो article है ये तो Donald Trump से related है अब Donald Trump से related और कोई भी article हम discuss नहीं करने वाले हैं इनके election से related क्यों elect हुए कैसे हैं क्योंकि थोड़ा बहुत जो context चाहिए है वो हमने 2-3 दिन पहले और कल भी discuss किया था और ये देखिए उनके देश के internal politics क्यों वो elect हुए कि इन मुद्दों पर elect हुए हमारे लिए important नहीं है ना UPSC ये थोड़ी पूछेगी why Donald got elected हमारा हमारा हम आपको पता है ground zero आता है तो ये भी important नहीं है मनलब ये भी काट दीजिया और ये भी काट दीजिये मत पढ़िये आज मनलब आपको लगता है देखिए ये तो सिरफ मेरी एक निजी राय है आपको लगता है पढ़ना चाहिए तो आप जरूर पढ़िये ये मेरी विक्तिकत इसको नहीं पढ़ना चाहिए था और जैसा आपको important लगे वैसा आप कर सकते हैं अगला जो issue है देखिए ये सिलंका से related है कल जो एक article आया था वो interview था स्रीशन के साथ नहीं हो जो उनके president है वो हमने कहा था कि वो अगले दिन यानि आज discuss करना है तो अब उस article को discuss कर लेते है कल का ये article important था जो रह गया था इसे हम आज discuss कर लेते हैं दिखिए ओ जो इंडिया और सिलंका के relations है उसका थोड़ा बहुत background एक discuss कर लेते हैं ताकि वो article के थोड़े बहुत points आपको अच्छे से समझा जाएंगे ये इंडिया है ये सिलंका है और ये सिलंका एक island country है टापू इस टाइम से ब्रिटिस आपको पता था एक कलोनी में आते था यामा तो उदोंने सिलंका में भी कलोनी मिनाई और plantation चाय की जो plantation थी वो बहुत उस टाइम पर पचलित थी और उनसे ब्रिटिसर्स फाइदा उठाते थे आज भी काफी पचलित है और देखिए plantation यहां भी थी तो अब एक लेवल के बाद में जाते जाते बहुत सारे यानि जब तक की सिलंका आजाद हुआ सिलंका भी हमारे आसपास ही आजाद हुआ था 46-47 के आसपास जब उनका देश आजाद हुआ सिलंका तब यहां पर बहुत सारे तमिलियन थे यानि एक significant थी तो minority में थे लेकिन significant amount of people, significant magnitude of people थे अब जब भी correlation discuss करते हैं हमने एक दिन पहले भी डिसकुस किया था तो historical context थे सारे context discuss कीज़े आप historical context क्या था देखे historical context थो यही है कि हमारे इंडिया और सिलंका के जो relations थे वो British हर्श टाइम से वोल होते हैं कैसे हमारे तमिल पीपल वहां पे गए लेकिन जैसे ही देश आजाद हुआ 1946 के बाद में अब देखे तमिल मेन है हमारे इंडिया में तमिलाडू में अब वहां भी हैं सिलंका में भी लेकिन वहां पे उनके साथ में सिलंका में तमिल के साथ में एक दोयम दर्जे का विवार होना स्टार्ट हुआ यानि उनको ना तो language rights दिए गए ना citizen rights दिए गए तो अब देखे तमिल के साथ कुछ बूरा होगा सिलंका के अंदर में तो उसका फरक इंड है वो तो इंडिया में है और एक एथनिश्ट ही एक emotional issue होता है जैसे आपको example देता हूँ आज अगर हिंदूओं को देखे माल लीजिए आप हिंदू-Muslim पर मत जाईए आप इसको बिल्कुल अपने वैसे मत लीजिए परसनाइज मत कीजिए लेकिन जो कई बार सरकार की policy हो अगर था तो स्रिलंका के अंदर में तो सरकार यहां के लोगों पर भी फरक पड़ा क्योंकि एक emotional attachments दोनों तमील्स के बीच में और तमिलाडू के बीच में तो इसके बाद में देखिए यहां की जो उन पर अत्याचार हो यहां थो तो वहां की लप्ते यहां भी देखने को मिली और सरकार ने बाद में एक कदम भी उठाने लगे उठाने स्टार्ट किये 1986 में और 1987 में एक जैवर्दने के साथ में वहां के प्रेजिडेंट उनके साथ में राजीव गांदी और जैवर्दने के agreement साइन किया था आपको याद होगा जिसके तयात में हमने peacekeeping force बेजी थ वहां के तमील सिलंका के तमील कर रहे थे हम एक तमील लैंड डीजी अलग देश की मांग कर रहे थे और काफी violence वहां पर हो रहा था तो इंडिया ने भी बीच में थोड़ा बोलना स्टार्ट किया क्योंकि वह तमील पीपल थे इंडिया ने कहा के जल से जल सांती चाहिए तो शिलंका ने एक्ट करना स्टार्ट किया और जो उपर के तमील नोर्थ एरिया था ये देखिए यहां पर जो उपर का एरिया था जाफना ये अलग अलग देश की मांग कर रहा था तमील यहां पे ज़्यादा है शिलंका में तो इन्हों ने भी अलग देश की मांग करनी स्रिरिंकान गुवर्मनन ने इनको ना कटो औफ कर दिया, देखिए ऐसे, बीच में कटो Q कर दिया, कर दिया तो कटो कर दिया तो यहां पे इनको खाने पाने की दिक्कत हो गई, तो यहां पे बाद में क्या किया, इंडिया ने इंटरफेर किया, क्योंकि एक emotional issue था हमारे तमील पाटीज के तरफ से pressure था इंडिया ने अपने aircraft का यूज करते हो यहाँ पे खाना है कि जो packets थे वो गिरा है स्रिलंका ने इसे माना कि यह हमारे देश की sovereignty पर खत्रा है कि आप कैसे हमारे देश के अंदर interfere कर सकते हैं तो फिर भी दोनों देशों के बीच में आप प्राइम मिनिस्टर और प्रेजिडेंट के बीच में हमारी तरफ से राजीव गांधी और उनकी तरफ से थे यह जैवर्दने इनके बीच में एक agreement sign हुआ जिसके तयात में तमील पीपल जो सिलंका थे वो तमील पीपल को पावर देंगे, अटोनमी देंगे और डिवल्यूशन देंगे और एक federalism की तरफ हमारा देश अगरसर होगा इसके तयात में राजीव गांधी ने का ठीक अगर आप इतनी पावर इनको देंगे तमील पीपल को यह डिजास्टर बड़ा decision क्यों था क्योंकि देखिए जैवर्दने बहुत चुलाक आदमी थे इनको पता था कि यह issue बहुत complicated है और रजीव गांधी ने ने प्राइम वहां पे गोरिला वार चल रहा था हमारा देश तो घिर गया था लिट्टे ने भी बाद में लिट्टे तो देखिए अलग तमील थे पीपल थे यह यह अलग देश की मांग कर रहे थे तो ऐसा सोचा चारा था कि लिट्टे इंडियन फोर्सिस को कुछ नहीं कहीं गया और लेकिन हुआ क्या लिट्टे ने तो इंडियन फोर्सिस को मारना स्टार्ट कर दिया उन पर अटैक करना स्टार्ट कर दिया और वहां का देश तमील में भी पहले से जो तमील पीपल थे उनमें भी इंडियन फोर्सिस के खिलाफ में एक आक्रोज था उनको लग रहा था कि हमारे देश में क्यों आई हुई हैं तो इंडियन फोर्सिस वहां पर स्रिलंका में हर तरफ से गिर गई और काफी यूं सेड़ थाउजन नंबर फिपल मतलब इस तरफ फैक्ट है इतने लोग इतने सोल्जर्स हमारे वहां पर सहीद हुए थे स्रिलंका के अंदर में तो भेज महां पर 2004 में यानि राजय पक से प्रेजिडेंट चुने गए 2009 में उन्होंने लिट्टे को खतम कर दिया लिट्टे जो परभागरन की संस्ता जोलक देश की मांग कर रहे थी और इनको खतम कर दिया सिलंकर गवर्मेंट ने और मार दिया यानि पूरा उप्रेशन्स चला के और बाद में देखिए 2009 में ये आरोप लगता है शिलंकर गवर्मेंट पर कि जब ये लिट्टे के खिलाफ में उप्रेशन्स चला रहे थे तो इन्होंने तमील पीपल पर काफी अत्याचार किये वहाँ पर यानि एक हुमन राइट्स की बहुत ज़दा वाइलेशन्स कैसे वहाँ पर FDI के लिए कर रहे हैं और कैसे वहाँ पर अपने प्रोजेक्ट को लेने के लिए क्लिये कंप्टीट कर रहे हैं इस तरह से आप कोई बी किसी बीडेश के साथ रिलेशन को देखिए इसी कंटेक्स में इसी framework में तो अभी तो पूरे के पूरे सारे हम एक पूरे ज़ादा डिटेल में डिस्कस नहीं कर सकते हैं क्योंकि टाइम की कमी है और फिलाल जो आर्टिकल में है वो डिस्कस कर लेते हैं क्या क्या है तो पहले तो दो-तिन कोश्चन जो हैं इंटरनल इस्जू से लेटेड हैं इंटरनल इस्जूस क्या है थोड़ा साब को बता देता हूं इसमें 2004 से देखिए 2000 आल्मोष्ट 15 तक 15 या 16 तक यहां थे बीच में राजे पकसे राजे पकसे ने वहाँ पर इनका नाम है प्रेजिनेंट का यह इन्होंने वहाँ पर एक महतपून काम किया उन्होंने लिख्टे को खतम किया और इंडिया में ऐसे का जा रहा था कि राजे पकसे हैं जो चाइना के साथ में ज्यादा गुल मिल रहे हैं यानि इंडिया के इंटरस्ट को इग्नोर कर रहे हैं और इन्होंने लिख्टे को खतम किया राजय पक्स के खिलाफ में बहुत ज़्यादा महोल था क्योंकि इन्होंने एकोनमी भी खराब कर दी थी और टमील इशू को भी अच्छे सैंडल नहीं किया इवन चाइना के साथ में वो ज़्यादा घुल मिल रहे थे तो इंडिया के इंटरस्ट के भी खिलाफ है इंडिया ने अपने रा का यूजेश करते हुए 확실히 यह इं उसका यूजेश करते हुएर पहले इनको बहार निखलबा जो इनals के फिलाइन अपने principals कि सीरीशेन को वो चिर् nationalist को अ aposish on manifests कि लिया एक्विल फिल की और हैज़ случай जाता है कि इंडिया ने अपनी हेलप से सिरी सेन न को जित वा दिया अभ सिरी सेन अधा में है वहाँ और यह दो तिन गorfया उसरे लेड़ीड है कि जैसे की पावर दी जा रही हैं कि नहीं दी जा था उनकी जांच और उनको नया दिल्वाना तमील पीपल को डिवल्यूशन देना वहां पर उनको नया दिल्वाना एक economy वो कह रहे थे कि मैं एक mixed economy श्रिलंका की होनी चाहिए और इस पर काम चल रहा है जब रजपक से गए थे तो देट बहुत जड़ा था और उस को कम किया जा रहा है और सोसाइटी भी देखी यह सारे इस्यूस हैं उनके इंटरनल पॉलिटिक से एलेठीड हैं हम अपने काम की बाते डिस्कस कर लेते हैं एक तो इस्यूस ऑफ तमिल इनसे पुछा कि आप इस्यूस ऑफ तमिल को कैसे बद रहा है इनको जादा राइट्स देने की बात हो दिया कि सिलंका में जो तमिल पीपल इनको हक़ दिया जाएज उपर का नोर्थ का एरिया जाफना वगरा यहां पे डिवल्यूस न किया जा है और देखे इनको डिवल्यूसान देने की बात होतीया तो जो साउथ के एरिया हैं, साउथ के एरिया यानि इसमें देख लिए आप में, साउथ में यहाँ पे रहते हैं सिन्हलीज, जो local सिलंकन से हैं, यह विरोध करते हैं बार-बार, तो ethnic tensions सिलंकन जो सिन्हलीज, जो कहते हैं, इनको जादा राइस नहीं दिये जाएं, तो यह कहते हैं कि बैलेंस मनाने की जूर्त है, और सभी societies के बीच में वहाँ पे, not even tamils and sinalis, वहाँ पे muslims भी काफी संख्या में हैं, तो तीनों कमूनिटीज के बीच में और Christians भी हैं वहाँ पे, तो चारों कमूनिटीज के बीच में एक balance मनाया जाए, ताकि 37 थापित हो उसके, एक देखे पहले क्या था, जब लिट्टे के खिलाफ वार चल रहा था 2009 में, तो वहाँ पे North Sri Lanka में military ने काफी area पे कबजज मालिया था, मिल्टराइजेशन हो गया था, इवन जो prisoners of war हैं, धक्के से case चलाए गये थे काफी Tamil people के खिलाफ में, पोटा जिसे हमारे इंडिया में जो था, Prevention of Tourism Act, इंडिया में भी है, ये छोटे कंट्री जब भी लाबनाना होता है, ये देखते हैं, इंडिया में क्या लाए है, इंड जुडिशरी का, ये issue क्या कहता है, ये कहता है कि जो human rights violations की जान चल रही है, ऐसा रोब जब स्रिलंका पर लगे थे कि 2009 में जब war end होते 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 तमील people पर काफी अत्ताचार हुए, human rights का violation हुआ, तो एक issue ये है, तमील people के कहते हैं कि जो स्रिलंका की local judiciary है, वो weak है जुडिशरी पहले week थी, जुडिशरी को काफी powers दी गई है, और वो किसी भी फैसले को अच्छे से tackle कर सकती है, किसी भी decision पर जांच कर सकती है, वो ये कह रहा था कि देखिए, फोरन जो judges हैं वो नहीं ला सकते हम, हमारे देश के अंदर में, ऐसे तो हमारी sovereignty हट हो जाएगी तो फोरन जज इस issue पर जांच नहीं कर सकते है, और जो भी करना होगा, हमें खुद से करना होगा, और देखिए, issue of unitary and federalism, अब जो नोर्थ सिरलंका है, नोर्थ सिरलंका और जाफना का लोग हैं, वो तो कहते हैं एक federalism होना चाहिए, यानि वहां के stairs को भी बहुत ज्यादा powers होनी चाहिए, यह जो नोर्थ सिरलंका है, जाफना का एरिया है, यह लोग तो कहते हैं कि हम एक power मिलनी चाहिए, जो साउथ सिरलंका है, वो कहते हैं, unitary country होनी चाहिए, मलब पूरा देश एक ही होना चाहिए, कि प्रोविंस को कोई power नहीं मिलनी चाहिए, तो यह एक है, नहीं उनको encourage या motivate कर सकते हैं, एक powers, balance थापित करना पड़ेगा दोनों के बीच में, unitary के के बीच में और federalism के बीच में, और एक बाद में एक इनसे यह question पूछा गया, कि FTA को भढ़ा के अभी एक economic and technological cooperation agreement sign किया जाए, इस पर यह बोले कि देखिए, definitely सारे के सारे जो agreements sign ह होते हैं, वो दोनों देशों की prosperity के लिए ही होते हैं, तो अभी हम विचार कर रहे हैं, और cabinet में issue पर विचार किया जाएगा, कि क्या इसका effect होगा, और किन terms में इसे sign किया जाएगा, और बस ऐसा कुछ नहीं, थोड़ा issue यह है कि इसको लेकर local से लंका में एक वो है, you can see the discont है, क्यों, वो यूँ कहते है कि अगर technological cooperation आ गया तो इंडिया से related जादा employees या इंडिया की सारा हम इंडिया पर dependent हो जाएगे, इस तरह का issue वहाँ पर locally media दवारा दिखाया जा रहा है, तो यह sign तो होगा, अब देखना यह है कि कब यह sign होगा, तो आज यही important articles थे, और मेंदे कि जैसा हमने का कि धीरे-धीरे हम अलग से भी topic discuss करेंगे, जैसे एंडिया स्रिलंका relations full scale पर पूरी एक वीडियो जितनी भी होगी, एक देड़ घंटे की, तो इस तरह से हम आगे बढ़ सकते हैं, आज के लिए इतना ही, thanks, thanks very much for discussion.